नमस्कार दोस्तों, चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जो class 9th का वार्षिक पेपर होने वाला है 16 March को, ठीक है, गणित का। तो पूरा पूरा पेपर आपको बताने वाला हूँ, आप इस पेपर को ज़रूर देख लें, ठीक है। पूरा पेपर आपको जो है मैं बताने वाला हूँ, वो भी वार्षिक परीक्षा 2021-22 का, ठीक है, रियल पेपर। चलिए यहाँ पर हम देखते हैं। सबसे पहले इसमें देखेंगे आप मैक्सिमम मार्क्स जो हैं वो है 80, ठीक है। और यहाँ पर सबसे पहले आप देखने को मिल जाएंगे आपको दिशा निर्देश जो कि यहाँ पर दिए हुए हैं। निर्देश पढ़ना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं सभी निर्देशों को, ठीक है। इन निर्देशों के हिसाब से ही आपको अपने पेपर को सॉल्व करना है। इसके बाद अगर हम आते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, आप यहाँ पर देख ही सकते हैं कि सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। पहला है आपको, पहला है दोस्तों बारह का एक बटे छः है, ठीक है। ऑप्शन ए है तीन, बी है दो, सी है एक और डी है कोई नहीं। अगर आप इसका सॉल्यूशन चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, इसका सॉल्यूशन भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। इसके बाद अगर आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो वो है शंकु का आयतन होगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं one upon three pi r square h. दूसरा है दोस्तों two upon three pi r cube. Next है दोस्तों पाई आर स्क्वायर एच और उसके बाद जो है डी वाला है two upon three pi r square h. इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन पर हम आ जाते हैं, तो वो आप देखेंगे कि मूल बिंदु के निर्देशांक हैं। पहला ऑप्शन जो आपको दिया हुआ है वो है आपको दो कॉमा जीरो, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है आपका जीरो कॉमा दो, तीसरा ऑप्शन पूछा गया है दो, दो कॉमा दो, नेक्स्ट डी में जो है वो है जीरो कॉमा जीरो। अब दोस्तों इसके बाद अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं, वो है कि बहुपद four x square plus three five x cube plus two x plus one की घात, ठीक है। तो जो मैक्सिमम घात होती है वही बता देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाए थ्री, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन आप देख ही सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पांचवा, तो वो है कि एक त्रिभुज के दो कोण तीस डिग्री व साठ डिग्री हैं, इसका तीसरा कोण होगा नब्बे डिग्री, सत्तर डिग्री, सौ डिग्री, पचास डिग्री, ठीक है। ये आपको इसका आंसर बताना था। दोस्तों अगर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से उसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए इसके बाद हम अगला क्वेश्चन।
तो दोस्तों आज मैं आप सबको बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहती हूँ जो डेली हंट द्वारा बनाई गई है। इस साल Dailylearn ने iAchieve scholarship exam रखा है, जिसमें भाग लेकर आप laptop, mobile phone, smart watch जीत सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके जल्दी से स्कॉलरशिप में रजिस्टर कीजिए और पाइए 50 करोड़ की स्कॉलरशिप जीतने का मौका। दोस्तों इसकी सबसे बड़ी खूबी ये है कि पहली बार किसी ने बड़े शहरों के साथ साथ छोटे शहरों और ग्रामीण भागों तक क्वालिटी एजुकेशन पहुंचाने का निर्णय लिया है और यहाँ इंग्लिश के साथ साथ हिंदी माध्यम में भी पढ़ सकते हैं। Dailylearn जल्द ही अपना ऐप भी लाने वाला है, जहां आपको live classes, study notes, test series और क्विज मिलेगी। तो आप वेट किसका कर रहे हैं, जाइए लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है और इनाम जीतिए।
देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले आपको इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी दिया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी आपको इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी दिए हुए हैं। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो वह रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला आप देख ही सकते हैं one plus four plus one upon four plus three upon four equals, ठीक है, आपको बताएं फोर या वन में से क्या होगा। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं तो वो आप देखेंगे सेकंड बिंदु तीन कॉमा चार में भुज का मान रिक्त स्थान है तीन या चार, ये आपको बताना था, ठीक है। इसके बाद दोस्तों मैं आपको दोस्तों अगर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप गूगल पर सर्च कर लें W W W dot S L teach S L teach dot in, ठीक है। इस वेबसाइट पर आपको इसका जो है पूरा पूरा सॉल्यूशन मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाते हैं वो है कि एक बटे सौ का मान है, तो यह है दोस्तों जीरो दशमलव जीरो वन या जीरो दशमलव जीरो वन, ठीक है। नेक्स्ट है बेलन के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको टू फार्मूला दिए हुए हैं, कौन सा है आपको बताना है। नेक्स्ट है प्रायिकता का अधिकतम मान होता है जीरो या वन, ठीक है, क्या होता है वो आपको बताना है दोस्तों। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है, आपको क्या करना है, इन ब्लैंक्स को जो है वो फिल करना है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर अगर हम आ जाते हैं तो वो आपको देखें, देखने को मिलता है सत्य असत्य लिखिए। पहला है दोस्तों थ्री एक्स प्लस सेवन एक रैखिक बहुपद है। दूसरा है एक बटे चार का दशमलव रूप जीरो दशमलव पच्चीस है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है एक त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है बराबर आधार इंटू ऊंचाई। नेक्स्ट आ जाता है दोस्तों कि दो पाँच सात छः सात सात दो में बहुलक सात है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है किसी घटना की प्रायिकता का मान ऋणात्मक भी हो सकता है। अब दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, वहाँ पर आपको सभी पीडीएफ जो है वो उपलब्ध करा दिए जाते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो आप यहाँ पर आपको देखने को मिलता है प्रत्येक का एक शब्द वाक्य में उत्तर दीजिए। पहला है दोस्तों हीरोन में के सूत्र में अर्ध परिमाप का सूत्र लिखिए, ठीक है, आपको क्या लिखना है, अर्ध परिमाप का सूत्र निकलना है। नेक्स्ट है दोस्तों टू की पावर फोर का मान क्या है। इसके बाद नेक्स्ट जाता है दोस्तों थर्ड, किसी चतुर्भुज में कितने शीर्ष होते हैं। चौथा क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याओं का माध्य क्या होगा। इसके बाद नेक्स्ट है एक सिक्के को उछालने पर चित आने की प्रायिकता क्या है। अब इसके बाद हम अगले क्वेश्चन पर दोस्तों यहाँ पर आ जाते हैं तो आपको यहाँ पर दिए हुए हैं सही जोड़ी बनाइए। क्या करना है आपको दोस्तों, सही जोड़ी जो है वो फिल करनी थी। यहाँ पर आप देखेंगे पहली आपको देखेंगे माइनस सात प्लस बारह, ठीक है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट आ जाता है तो यहाँ पर आप देखेंगे टू अपॉन टेन, ठीक है। नेक्स्ट है two upon three plus one upon three, ठीक है। अगला क्वेश्चन है माइनस फोर इंटू फाइव। इसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों छत्तीस इंटू एक बटे तीन। अब दोस्तों इसके बाद अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं तो आप इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखने को मिलेगा, आप देख सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप अगर हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर लें, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का, वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर लें। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलता है दोस्तों छठवां क्वेश्चन आप देख सकते हैं, आरोही क्रम में लिखिए, ठीक है। इसके अतवाम जो क्वेश्चन है वो दोस्तों अवरोही क्रम में इसको आपको लिखना था। इसके बाद जो सातवां क्वेश्चन आ जाता है वो है बिंदु चार कॉमा माइनस एक व तीन कॉमा आठ के भुज एवं कोटि लिखिए। इसके अतवाम दोस्तों किस चतुर्थांश में बिंदु माइनस तीन पाँच व चार माइनस तीन स्थित है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों यहाँ पर आठवां की पूरा कोण किसे कहते हैं। इसके अर्थवा में दोस्तों प्रतिवर्ती कोण को समझाइए। नवा क्वेश्चन जो है दोस्तों वो है कि सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इसके अथवा में दोस्तों बेलन व शंकु के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र लिखो। अब दोस्तों इसके बाद हम अगर दसवें क्वेश्चन पर आते हैं तो आप देख सकते हैं उन आंकड़ों के दो उदाहरण दीजिए जिन्हें आप अपने दैनिक जीवन में एकत्रित कर सकते हैं। इसके अथवा हमें दोस्तों है कि दिए गए आंकड़ों का माध्य ज्ञात कीजिए, ठीक है, आपको आंकड़े दिए गए हैं। इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन ग्यारहवां आ जाता है, आपको आप देख ही सकते हैं कि संख्या रेखा पर प्रदर्शित कीजिए, ठीक है। इसके अथवा में जो क्वेश्चन है दोस्तों वो है कि कि यहाँ पर दिया हुआ रिक्त स्थानों में ये आपको जो चिन्ह यहाँ पर जो है भरने थे, ठीक है, आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे कि क्वेश्चन दिया हुआ आपको, इसमें आपको ये पी जीरो, पी वन और पी टू के मान ज्ञात करने थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है तो इसके अथवा में आप देखेंगे, ठीक है, इसमें आपको क्या करना था कि गुणांक के का मान आपको जो है इस पूरे जो है समीकरण से ज्ञात करना था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है तेरहवा, आप यहाँ पर देख ही सकते हैं कि एक त्रिभुज के कोण आपको दिए हुए हैं कि अनुपात में, तो त्रिभुज के सभी कोण ज्ञात करो, ठीक है। यहाँ पर आप अथवा हम देखेंगे आकृति में ए बी और सी डी पर परस्पर बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करती हैं। यदि यहाँ पर कोण दिए हुए हैं आपको तो सभी कोण ज्ञात कीजिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर इसके अथवा में जो दिया हुआ है, इसके सॉरी दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आप यहाँ पर देख ही सकते हैं, वो है आपका कि चौदहवा, यदि एक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हों तो दर्शाइए कि वह एक आयत है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है कि दर्शाइए कि यदि एक त्रिभुज के विकर्ण परस्पर समकोण पर समद्विभाजित करें तो वह समचतुर्भुज होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो वो है कि गुणनखंड ज्ञात कीजिए। इसको आपको क्या करने हैं, गुणनखंड ज्ञात करने हैं। इसके अथवा हम दोस्तों टू एक्स प्लस वन की वन की होल पावर में क्या है क्यू, ठीक है, का प्रसार कीजिए। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं तो आप देखेंगे कि कार्तीय तल में आपको ये सब दिए हैं, आपको ये सब दर्शाने हैं। इसके अथवा में दोस्तों कि आकृति देखकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ठीक है, सबसे पहला है बिंदु डी की कोटि, बिंदु ए का भुज, बिंदु बी के चतुर्थांश में और निर्देशांक आपको जो है पहचाना पहचाना गया बिंदु। ठीक है, अब नेक्स्ट दोस्तों आप क्वेश्चन पर आते हैं तो सत्रहवें क्वेश्चन में हम देखेंगे कि दर्शाइए कि किसी समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण साठ डिग्री होता है। ठीक है, इसके अतवाम जो क्वेश्चन है वो है कि त्रिभुज ए बी सी में ए डी भुजा बी सी का लंब समद्विभाजक है। दर्शाइए कि त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जहाँ ए बी बराबर ए सी। अब इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जाता है, सिद्ध कीजिए कि एक वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। इसके बाद इसके अथवा में कि सिद्ध कीजिए कि यदि सर्वांग समवृत्तों की जीवाओं द्वारा केंद्र पर आंतरिक कोण बराबर हो तो जीवाएँ बराबर होती हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो वो है उन्नीसवा कि साठ डिग्री का कोण बनाकर उसका समद्विभाजक खींचिए। इसके अथवा में निम्न मापों के कोणों की रचना कीजिए, तीस डिग्री या पैंतालीस डिग्री। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन जो आता है बीसवा वो है यहाँ पर कि एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी भुजाएँ आपको देखने को मिली जाती हैं आठ सेंटीमीटर, ग्यारह सेंटीमीटर व तेरह सेंटीमीटर। इसके अथवा में एक समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप तीस सेंटीमीटर है, उसकी बराबर भुजाएँ बारह सेंटीमीटर लंबाई की हैं। इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इक्कीसवां क्वेश्चन आप देख सकते हैं, एक बेलनाकार बर्तन के आधार की परिधि 132 सेंटीमीटर है और उसकी ऊंचाई 25 सेंटीमीटर है। इस बर्तन में कितने लीटर पानी आ सकता है? इसके अथवा में दोस्तों किसी शंकु की ऊंचाई 21 सेंटीमीटर और तिर्यक ऊंचाई 28 सेंटीमीटर है, इसका आयतन ज्ञात कीजिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो वो है कि सरल कीजिए, आपको इनको जो है सरल करना था। इसके अथवा में जो क्वेश्चन है उसमें भी आपको जो है दोस्तों ये जो आपको संख्या दी हुई है इनको आपको क्या करना था, सरल करना था। अब अगला क्वेश्चन आ जाता है तेईसवां क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दिए गए चित्र का परिमाप ज्ञात कीजिए। ठीक है, ये चित्र आपको दिए हुए थे। इसके अथवा जो क्वेश्चन है वो है कि रहीम ने एक घंटे के तीन बटे छः भाग तक व्यायाम किया, जबकि रोहित ने एक घंटे के तीन बटे छः भाग तक व्यायाम किया। किसने कितने अधिक समय व्यायाम किया? अब यहाँ पर आप देखेंगे कि हल करो, आपको इसको जो है सॉल्व करना था। इसके बाद दोस्तों इसके अथवा में है कि निम्न को संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए योग कीजिए, तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है पच्चीसवा, आप यहाँ पर देखेंगे कि एक महीने में एक परिवार द्वारा जिसकी मासिक आय बीस हज़ार विभिन्न पदों पर किए गए व्यय निम्नलिखित हैं। तो इसको क्या करना है आपको, उपरोक्त को निरूपित करने के लिए दंड आरेख खींचिए। ठीक है, इसके बाद अथवा जो क्वेश्चन है वो है कि निम्नलिखित बारंबारता सारणी से नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ठीक है, क्या है कि वर्ग बारंबारता, ये सभी क्वेश्चन के आपको आंसर देना था। इसके बाद जो लास्ट क्वेश्चन आ जाता है वो है कि एक पासे को एक हज़ार बार फेंकने पर प्राप्त परिणामों की बारंबारता की सारणी निम्न दी हुई है। प्रत्येक परिणाम परिणाम के प्राप्त होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। इसके अथवा में जो है दोस्तों वो एक सक, देख सकते हैं कि एक सिक्को एक सिक्के को एक हज़ार बार उछालने पर निम्नलिखित बारंबारताएं प्राप्त होती हैं। चित्र।
चार सौ पचपन पट पाँच सौ पैंतालीस प्रत्येक घटना की प्रायिकता अभिकलित कीजिए। तो दोस्तों ये थी पूरे पूरे दोस्तों पेपर जो कि मैंने आपको बता दिया। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक जरूर करें। इसकी पीडीएफ का लिंक जो है दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, ठीक है। उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लें, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक जरूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।